हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome है हमारे सेशन में। My name is Abhijeet Mishra, I am your G educator, और आज हम बात करेंगे अपने current affairs की। I hope guys आप लोग उठ गए होंगे, सब लोग सो के आराम से नहा धोकर हमारा current affairs एंजॉय करेंगे। तो एक बार बस मैं कंफर्म कर लूँ कि आप लोग मुझे देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं। कुछ टेक्निकल कुछ मैसेज आया था मेरे पास कि यूट्यूब पे कुछ प्रॉब्लम चल रही है, तो देख लेते हैं एक बार कि आप मुझे देख पा रहे हैं कि नहीं देख पा रहे हैं। कमेंट में यस कर दें एक बार, एक बार कमेंट में यस कर दें अगर आप मुझे देख पा रहे हैं। कुछ टेक्निकल आज दिक्कत चल रही है यूट्यूब से
प्रिपरेशन के लिए दे रहे हैं, जहां पर
आ, तो बस एक बार, हाँ ठीक है ठीक है, आप मुझे देख पा रहे हैं, ठीक है। चलिए गाइस, तो शुरू करते हैं अपना सेशन। आज कुछ दिक्कत चल रही है यूट्यूब पे, तो इसलिए मुझे लगा कुछ प्रॉब्लम तो नहीं हो रही। चलिए शुरू करते हैं गाइस। तो हमेशा की तरह मैं बस आपको ये बताना चाहूंगा कि हमारा एक्सप्रेस वीडियो कोर्स लॉन्च हो चुका है guys. Express video course one four double nine का है, जिसमें आपको पूरे लाइफ टाइम की वैलिडिटी है और इसमें आपको हम प्रॉपर सिक्स कोर्सेज दे रहे हैं for your examination, for your preparation. उसके उसके अलावा गाइस हमारा इंडिविजुअल बैच भी चल रहा है, लाइव बैच चल रहा है जो फोर डबल नाइन में। लेकिन अगर आप एक्सप्रेस कोर्स लेंगे तो हमारा ये जो इंडिविजुअल कोर्स है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। एक ये इन्फॉर्मेशन है, इसमें आपको हम मॉक टेस्ट भी देते हैं इस कोर्स में। दूसरी इन्फॉर्मेशन जो कल मैंने आपको बताई थी, हमारा कॉल सेंटर वाला, हमारा कॉल वाला इनिशिएटिव, शायद आपने कल मेरी रात वाली वीडियो देखी होगी, तो उन सब का लाभ उठाइए और अपना सिलेक्शन लीजिए। और हाँ गाइज, आपको यहाँ पर नीचे मेरी ईमेल आईडी दिख रही होगी, तो आज दिन के दो बजे हम एफ ए क्यू वाली क्लास लेनी है। हालांकि मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस आ चुके हैं, तो अगर किसी क्वेश्चन मैं आज नहीं ले पाता हूँ गाइस तो मैं वो अगली बार लूंगा। वीक में मैं दो क्लास ऐसे लूंगा, ठीक है, तो उसके लिए परेशान ना होइएगा। चलिए, good morning, good morning guys, good morning. आगे बढ़े तो पहले वार्म कर लें। तो वार्म कर ले तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आएगा और देख लीजिए यहां पर आपसे पूछा गया for which state the centre has allocated rupees four one two point one nine crore under the Jal Jeevan Mission in two thousand twenty twenty one. तो भारत सरकार ने किस राज्य को दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए फोर चार सौ बारह दशमलव उन्नीस करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? We have five option, आपको इसका सही आंसर देना। तो जल्दी से आंसर दे मुझे क्या इसका आंसर होगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। और इसका आंसर यहाँ पे अरविंद बोल रहे हैं तेलंगाना, इनका पहला आंसर आया है अभी तक। और देख लेते हैं लोगों को आंसर क्या होगा। आंसर होगा इसका आंसर होगा इसका आंसर होगा तेलंगाना, ऑप्शन नंबर बी। तो तेलंगाना को चार सौ बारह चार सौ बारह दशमलव उन्नीस करोड़ रुपए दिए गए हैं। वहीं कर्नाटका की बात करें, कर्नाटका को one one eight nine point four zero crore rupees दिए गए हैं। वहीं ओडिशा की बात करें तो ओडिशा को आठ सौ बारह करोड़ रुपए दिए गए हैं, तो याद कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, good morning, good morning Raju, good morning भाई। Next point, Which city civic body has launched Mission Zero for six wards in the city suburb into curb COVID nineteen cases? मैंने कल आपको पढ़ाया था कि किस शहर के नागरिक निकाय मतलब नगर पालिका ने कोविड नाइनटीन मामलों पर अंकुश लगाने के लिए मिशन जीरो लॉन्च किया है, ये आपको बताना है, आप लोग बता लेंगे। मैंने कल ही आपको पढ़ाया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है और सिंपल क्वेश्चन भी है। Shreya good morning.
Savita ji good morning, सब लोग गुड मॉर्निंग भाई। सात बजे सुबह क्लास होती है, जल्दी उठने की हैबिट डालो, ठीक। Answer is Mumbai, option number A is absolutely right answer. Mumbai, option number A is absolutely right answer. Next question, which state government has announced Indira Rasoi Yojana for the poor? किस राज्य सरकार ने गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू की है? देखिए आपके एग्जाम में कभी ऐसे नहीं पूछता क्वेश्चन कि कितने रुपए का आपको प्लेट खाना मिलता है, आपको बस स्कीम पूछेगा और किस स्टेट में ये आपसे पूछेगा, तो ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। आंसर आपको पता है, मैंने कल आपको पढ़ाया था, और इसका आंसर राजस्थान हो जाएगा। Option number D is right answer. बिल्कुल सही आपको आंसर दे रहे हैं, अच्छी बात है। चलिए, आज बारिश हो रही है, बारिश तो हो ही रही है। <laughs> आइए, renaming sorry renaming of Tonoshiro island to Tonoshiro Senkaku has triggered tension between China and this country. तो टोनोशिरो द्वीप का नाम बदल के टोनोशिरो सेनकाकू करने से चीन और इस देश के बीच में तनाव बढ़ गया है। तो गाइज ये जियोपॉलिटिक्स का न्यूज आपके सामने है, आंसर आपको देना है। ये देश जो है चाइना पागल हो गया, ये इसकी सबसे लड़ाई चल रही है, इसकी सब हाँ हंड्रेड करोड़ बजट है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया तुषार, नम्रता, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ, पांच रुपए का ब्रेकफास्ट है, आठ रुपए का लंच है। आशीष झा बिल्कुल सही आप बोल रहे हैं। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Answer is Japan, option number C. तो जापान ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही आंसर है। आगे बढ़े, बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। Recently which of the following country has decided to join the U N arms trade treaty to enhance peace and the stability? कौन सा देश शांति और स्थिरता बढ़ाने के लिए यू एन का शस्त्र व्यापार संधि में शामिल होने का फैसला किया है? यह ट्रीटी दो हज़ार तेरह में आई थी और दिसंबर दो हज़ार चौदह में इस ये पावर मतलब ये आ गई थी, पावर में आ गई थी। और आंसर क्या होगा? अरविंद बोल रहे हैं चाइना। आंसर क्या होगा? Answer is China, option number A. China option number A is right answer. हम आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। International Monetary Fund has projected India G D P growth rate at this percent in financial year twenty twenty one. Late night का क्वेश्चन आपको बताना है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए भारत की ग्रोथ रेट को कितना प्रोजेक्ट किया है। लास्ट टाइम इन्होंने एक पॉइंट छह परसेंट पॉजिटिव में बोला था, इस बार निगेटिव में बोला है, कितना बोला है ये आपको बताना है और आंसर आपको देना। टोटल एक सौ छियालीस लोग देख रहे हैं यार, मतलब थोड़ा सा सेशन को शेयर वेयर करो यार तुम लोग। आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? आंसर होगा minus four point five percent. Minus, Ritika ने पहला आंसर दे दिया है, वेरी गुड। और शानू पांडे दूसरा आंसर, शॉक रॉक माइकल, नहीं नहीं रॉक माइकल, हाँ वेरी गुड, बहुत बढ़िया, रिची बहुत बढ़िया। तो minus four point five percent I M F ने भारत की ग्रोथ रेट को प्रोजेक्ट किया है। Next point, how much has been released by P M Care Fund for the supply of fifty thousand ventilator to government run COVID nineteen hospital in all state and the U T? तो आपको बताना है कि पचास हजार वेंटिलेटर के लिए पीएम केयर फंड से कितना रुपया एलोकेट किया गया।
ठीक, तो ये आपको पता है, मैंने ही पढ़ाया आपको। हाँ अरविंद बिल्कुल, इसका आंसर दो हज़ार करोड़ रुपीस है। तो अगर आपसे वेंटिलेटर पूछेगा तो दो हज़ार करोड़ रुपीस आपको इसका आंसर याद रखना है। अगर आपसे माइग्रेंट वर्कर पूछेगा तो एक हज़ार करोड़ रुपीस, और अगर आपसे वैक्सीन पूछेगा तो सौ करोड़ रुपीस। यानी टोटल मिला जुला के कितना हो गया कि बाईस इकतीस सौ करोड़ रुपए, याद रखिएगा। हाँ, इसीलिए कल आप कंफ्यूज हो रहे थे। तो वेंटिलेटर के लिए दो हज़ार करोड़ रुपए और माइग्रेंट वर्कर के लिए one thousand crore rupees and for the vaccination hundred crore rupees. आगे बढ़ते हैं, next point, who is the author of the book Legend of Suheldev the king who saved India? एक फिक्शन बुक, आपको इसका नाम बताना है, इनके ऑथर का नाम आपको बताना है, क्या इसका आंसर होगा, देख लीजिए यहाँ पर जल्दी से। और इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा Amish Tripathi, option number C is right answer. Amish Tripathi, option number C is right answer. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The fifteenth Finance Commission has recommended the grant of how much rupees for the period of financial year twenty twenty-one for the rural local bodies. तो पंद्रहवें वित्त आयोग की बात करें, कितने रुपए के अनुदान की सिफारिश की है वित्त आयोग ने फॉर the ग्रामीण स्थानीय निकायों के लिए? तो ये आपको बताना है। फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के चेयरपर्सन कौन है? एन के सिंह है, पता है आपको? तो देख लीजिए, ये मैंने सी ए कराया नहीं था आपको, लेकिन एम सी क्यूज में मैंने ये करा दिया है। हमारे पी डी एफ में हर क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा, हालांकि जितना भी है वो मैं आपको यहाँ पे दे रहा हूं। आंसर क्या होगा? आंसर क्या होगा? और यहां पर आंसर आने शुरू हो गए हैं। अंकिता मित्तल बोल रही है six zero seven five zero and बिल्कुल सही आंसर यहां पर आया है six zero seven five zero crore, option number B. तो साठ हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए रूरल लोकल बॉडीज को दिया जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें। Who has been re-nominated as a part-time non-official director on Reserve Bank of India Central Board for two years from third March two thousand twenty? Guys, अगर आप लोगों ने थोड़ा बहुत भी आर बी आई मुझसे पढ़ा है तो मैंने आपको पढ़ाया था कि आर बी आई के बोर्ड ऑफ जो बोर्ड ऑफ मेंबर्स होते हैं उसमें इक्कीस लोग होते हैं। इक्कीस में एक होता है गवर्नर, चार होते हैं डिप्टी गवर्नर, ठीक, two members from the finance ministry. मैंने ये भी बताया था ten members appointed by government of India. तो ये टेन मेंबर्स जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपॉइंट करता है तो उसमें एक की बात हम कर रहे हैं, टाटा सन्स के चेयरमैन, इनका नाम क्या है? नटराजन चंद्रशेखर। तो नटराजन चंद्रशेखर को फिर से एक बार रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जो टेन मेंबर्स होते हैं उसमें चुना गया, ठीक है, याद कर लीजिएगा, Natarajan Chandrasekaran, option number C is right answer. ये कौन है? ये टाटा सन्स के सी ई ओ हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें तो एक उल्कापिंड जैसी वस्तु जो है वो अभी क्या है, उसका weight two point seven eight K G था, वो इंडिया के किस स्टेट में गिरी है जिसके गिरने की आवाज साउंड दो किलोमीटर तक सुनाई पड़ा? तो देख लीजिए यहां पर, meteorite like object weighing around two point seven eight kilo has fallen from the sky in the which Indian state, resulting in a one foot deep crater in the earth. What is the answer? क्या इसका आंसर होगा? और यहां पर पहला आंसर अरविंद ने दिया है, राजस्थान बोला है। उसके बाद ठीक है, Rajasthan, option number A is right answer. Next point, which Indian company has announced the launch of its generic version of antiviral drug Remdesivir for emergency use in the treatment of the COVID nineteen patient? तो आपसे पूछा गया कि कौन सी भारतीय कंपनी कोविड नाइनटीन रोगियों के उपचार में आपातकालीन उपयोग के लिए एंटीवायरल दवा रेमडेसिविर के अपने सामान्य संस्करण को लॉन्च करने की घोषणा कर रही है। मतलब रेमडेसिविर को ये इंग्रेडिएंट है तो इसको ब्रांडिंग की जाएगी। इस मेडिसिन का नाम क्या होगा? इसका नाम होगा सिप्रेमी। सिप्रेमी, ये सिप्रेमी इस इस मेडिसिन का नाम होगा इंडिया में। मतलब इंग्रेडिएंट तो रेमडेसिविर है लेकिन उसका नाम क्या रखेंगे? Cipremi, C I P R E M I, ठीक। और ये कौन लॉन्च कर रहा है? ये सिप्ला लॉन्च कर रही है। Option number A is right answer. Very good, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें। The Supreme Court asked the government to treat a writ petition for setting up expert panel to improve India's performance in which index? Supreme Court ने भारत सरकार से कहा है कि किस सूचकांक में भारत के प्रदर्शन में सुधार करने के लिए एक पैनल बनाना चाहिए। तो क्या इसका आंसर हुआ देख लीजिए। कौन सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि इस इंडेक्स में सुधार करने के लिए, वो कौन सा इंडेक्स होगा ये आपसे पूछा गया है और इसका आंसर आपको देना है। देख लेते हैं आप में से कोई आंसर दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं। और अंकिता मित्तल का पहला बिल्कुल सही आंसर आ गया, तो उसका आंसर है रूल ऑफ लॉ इंडेक्स। तो रूल ऑफ लॉ इंडेक्स में भारत की रैंक बड़ी पुअर है, उसको ठीक करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट से बोला है कि आप एक पैनल बनाइए। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे गाइस, आगे बढ़े और बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो who inaugurated virtual India pavilion at the Cannes film festival? Virtual India pavilion at the Cannes film festival, कल मैंने आपको बताया था कि इंडिया से दो मूवी भी गई हैं। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा हमारे देश के Prakash Javadekar ji. Option number C is right answer. Next point, Which organization in collaboration with the International Transport Forum will launch the Decarbonizing Transport in India project on twenty-four June? मतलब कल की बात कर रहे हैं। तो इंटरनेशनल ट्रांसपोर्ट फोरम के सहयोग से कौन सा संगठन चौबीस जून को भारत में डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट लॉन्च करेगा, कर चुका है मतलब। और ये हम लोग कल पढ़ चुके हैं। इसका भी आंसर क्या होगा? इस इसका भी आंसर होगा NITI Aayog. Option number D is right answer, NITI Aayog. आगे बढ़े। Which I I T have created a chip named Dhruva that can be mounted in smartphone and navigation devices? कल मैंने पढ़ा चुका पढ़ा दिया आपको। तो किस आई I T के ध्रुव किस आई I T ने ध्रुव नाम की एक चिप बनाई है जो देश के भीतर स्थानों और मार्गों को खोजने के लिए स्मार्टफोन और नेविगेशन डिवाइसेस में लगाया जाएगा, नाविक के साथ संबंध रखेगा। राजेश जेले जी ने इसको बनाया है और ये कौन सा इंस्टीट्यूट है? तो I I T Bombay. Option number three is right answer.
Reserve Bank of India has extended special liquidity window for this amount to Yes Bank for three month in June two thousand twenty. आपसे पूछा गया कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तीन महीने के लिए फिर से यस बैंक को एक स्पेशल लिक्विडिटी विंडो, मतलब कुछ अमाउंट दिया है काम करने के लिए। Reserve Bank of India last time भी दे चुका था साठ हजार करोड़ रुपए तीन महीने के लिए, और फिर से तीन महीने के लिए इतना अमाउंट दिया है। वो अमाउंट कितना ये आपसे पूछा गया। अरविंद बोल रहे हैं फिफ्टी थाउजेंड करोड़ रुपीस, क्या इसका आंसर होगा? And the right answer is fifty thousand crore rupees, option number five, for the three month, for the three month. ठीक, चलिए next point. What is the amount that was allocated by the central government from the P M Care Fund for migrant labor welfare? तो अभी मैंने आपको बताया था कि two thousand crore rupees for ventilator, one thousand crore rupees for migrant labor and hundred crore rupees for vaccination. तो answer is one thousand crore rupees, option number one is right. चलिए, तो ये था हमारा आज का वार्म अप सेशन। हम आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करेंगे अपने मोटिवेशनल कोट के साथ। Uh, ये मोटिवेशनल कोट आज ज्यादा स्टडी को लेकर नहीं है, लेकिन हाँ आपकी लाइफ में ये काफी इंपॉर्टेंस रखेगा। और मीनिंगफुल लाइफ का मतलब क्या होता है? Is not being rich, being popular, being highly educated और being perfect. It's about being real, being humble, being able to share ourself and touch the lives of other. तो गाइस कहने का मतलब क्या है, मतलब अगर आप कोविड नाइनटीन को देख लीजिए, कोविड नाइनटीन एक पहली बीमारी ऐसी आई जिसमें अमीर सबसे ज्यादा मरे और गरीबों को सबसे कम नुकसान हुआ। मतलब एक चीज है, खाली हाथ आए हैं हम खाली हाथ जाएंगे, गाना भी आपने सुना ही होगा। तो कहने का मतलब गाइस ये है ना कि देखो, अगर तुम्हारे पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझाऊं तो केवल अपनी स्टडी करके सिलेक्शन लेना ये बहुत बड़ी चीज नहीं है। आप सोसाइटी के लिए क्या करना चाहते हो, आप अपने साथ दूसरों की हेल्प कैसे करना चाहते हो, ये सब भी आपको देखना पड़ेगा। गाइस आप आप ऑफिसर बनने जा रहे हो ना, आप रेलवे में जा रहे हो, आप एस एस सी में जा रहे हो, आप बैंकिंग में जा रहे हो, तो क्या इसका मतलब यही है कि आपने अपना सिलेक्शन लिया, अपना काम कर लिया? नहीं, आपको दूसरों की हेल्प करनी है, हमेशा अच्छा इंसान बनना है, हम्बल रहना है, हमेशा अपने माता पिता का सम्मान करना है, एक जिम्मेदार नागरिक बनना है। पेरेंट्स सबसे बड़े हैं हमारे, उनकी बात समझनी है, कभी उनके अगेंस्ट में आके कोई डिसीजन नहीं लेना लाइफ का। ये मैं अपने साइड से आपको बता रहा हूँ, आगे आपकी मर्जी है। और दूसरों की हेल्प करिए गाइस। ऐसे बहुत सारे बच्चे हमारे बीच में हैं जो कि इस बार सेलेक्ट हुए हैं, जो कि लास्ट ईयर भी सेलेक्ट हुए थे। हमने प्रॉपर उनका एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया है और उनसे रिक्वेस्ट भी की है कि आप दूसरों की हेल्प करिए। मेरे ग्रुप में खुद जो टेलीग्राम चैनल में एडमिन है उसमें मोस्टली सिलेक्टेड है। आप चाहे एस आर के की बात करें, चाहे आप आशीष झा की बात करें, तो चाहे तो ये ये बच्चे सिलेक्टेड हैं। अब ये जो थंबनेल बना, ये ये जो आप देख रहे हो किसने बनाया, अंकिता ने बनाया, वो भी सिलेक्टेड है। तो कहने का मतलब गाइस कि ये जो हमारा टेली मैंने कल बोला था ना कि हमारा टेलीग्राम चैनल जो है सबसे बेस्ट इंडस्ट्री का, क्योंकि वास्तव में वहां पर सिलेक्टेड बच्चे आपके लिए काम कर रहे हैं, उन्हें क्या फर्क पड़ता है, लेकिन वो आपके लिए करते हैं, आपको क्विज कराते हैं, आपको गाइड करते हैं। तो गाइस ये ही यही तो एक लाइफ का। कल एक बच्चे ने मुझसे पूछा कि सर आपने गवर्नमेंट जॉब क्यों नहीं किया या फिर आपने अभी तैयारी क्यों नहीं की। मैंने कहा यार मुझे उसमें डेंट नहीं मिलता, मुझे डेंट यहाँ मिलता।
तो मैं भी वही काम कर रहा हूं जो आप देख रहे हो और जो मैं आपसे चाहता हूं। तो अपने आप को स्ट्रॉन्ग करिए और अपने साथ साथ दूसरों को भी आगे लेकर बढ़िए, यही लाइफ का मकसद होना चाहिए। Thank you so much. चलिए, मुझे फीवर हुआ है थोड़ा सा, हाँ, तो <laughs> मैं रो नहीं रहा हूँ, ठीक है, आगे बढ़े। फीवर वो इसी की वजह से है, ठीक, आगे बढ़े। अब बात करते हैं गाइस अपने current affairs की, और यहाँ पर हम बात करेंगे रिपोर्ट इंडिसेस रैंकिंग की। तो यहाँ पर पहला पॉइंट हमारे सामने है, देखिए, तो India retain its position on third largest economy on triple P purchasing power parity basis for two thousand seventeen World Bank report. सुनना, ये थोड़ा टफ है, मैं आपको समझाता हूं। वर्ल्ड बैंक ने अपनी एक रिपोर्ट निकाली है और दो हज़ार सत्रह के हिसाब से कंपैरिजन किया है कि किस देश का परचेजिंग पावर पैरिटी कितना है, और उसके हिसाब से भारत पूरे वर्ल्ड का तीसरे नंबर का इकोनॉमी है, अर्थव्यवस्था है। आप बोलेंगे sir what is the meaning of purchasing power parity? तो परचेजिंग पावर पैरिटी का देखो फॉर्मूला कैसे निकलता है। कोई भी प्रोडक्ट है, कोई प्रोडक्ट है वो एक करेंसी में कैसा, क्या है उसका प्राइस, और वही प्रोडक्ट दूसरे करेंसी में क्या प्राइस रखता है, आप डिवाइड कर दीजिए, आपको परचेजिंग पावर पैरिटी मिल जाएगी। फॉर एग्जांपल, जैसे मान लो मेरी ये घड़ी है, ये वॉच है मेरी। अब इस वॉच की कीमत यू एस में क्या है, क्योंकि वहां डॉलर चलता है, और इस वॉच की कीमत इंडिया में क्या है, क्योंकि यहाँ रुपीस चलता है। तो इससे हम परचेजिंग पावर पैरिटी निकालते हैं, और इंडिया इसमें तीसरे नंबर का सबसे बड़ा देश है, पहले पे चाइना है परचेजिंग पावर पैरिटी में, दूसरे पे यू एस है और तीसरे पे इंडिया। आइए आपको पूरी न्यूज दिखाते हैं। अगर आपको न्यूज तब भी क्लियर ना हो तो जितना पॉइंट मैं बोलूं उतना पॉइंट आप याद कर लेना, ठीक है। देखो, तो पहले मैं अपने को गायब कर लूं जरा गाइस। देखिए, तो अगर हम बात करें वर्ल्ड बैंक की, तो वर्ल्ड बैंक ने अभी न्यू परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से आ, मतलब अपनी एक रिपोर्ट निकाली है और दो हज़ार सत्रह का कंपैरिजन है ये, ठीक, under the international campaign programme, under international, तो ये कुछ है नहीं, इसे पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो वर्ल्ड बैंक ने अपनी purchasing power parity for the reference year seventeen निकाली है। टोटल एक सौ छिहत्तर इकोनॉमी पर यह रिसर्च हुआ, ठीक, और इसमें इंडिया तीसरे नंबर का सबसे बड़ा देश बन गया in terms of purchasing power parity, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है कि दो हज़ार सत्रह के हिसाब से हमने कंपैरिजन किया है, एक सौ छिहत्तर इकोनॉमी का कंपैरिजन किया है और इंडिया तीसरे नंबर का देश बन गया। इतना काफी होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको और आगे ले चल रहा हूं, और देख लीजिए। तो अगर हम परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से ग्लोबल जी डी पी की बात करें तो इंडिया की परसेंटेज में G D P six point seven percent है, और अगर आप अमाउंट की बात करेंगे तो eight zero five one billion है। वहीं चाइना की बात करें, चाइना की G D P, global G D P कितना है, सिक्सटीन पॉइंट फोर परसेंट, और अगर आप अमाउंट से बात करेंगे तो nineteen thousand six hundred seventeen billion dollar. वहीं आप यू एस की बात करेंगे तो ग्लोबल परसेंटेज का सिक्सटीन पॉइंट थ्री परसेंट और अमाउंट में nineteen five one nine billion dollar. तो मैंने आपको ये पूरी कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दी, वो आपके ऊपर है आप कितना पढ़ते हो। तो गाइस इतना बस समझ लो कि इंडिया की बात करें तो इंडिया परचेजिंग पावर पैरिटी में तीसरे नंबर की इकॉनमी है, पहले पे चाइना है, आप देख लीजिए, दूसरे पे यू एस है। चाइना की जी डी पी परसेंटेज में यू एस की जी डी पी परसेंटेज में, अमाउंट में शायद ही पूछे आपसे, तो वो भी देख लीजिएगा। और इंडिया की G D P six point seven percent, ठीक है, टोटल जी डी पी का। तो एक पॉइंट हमने आपको ये बता दिया। हम आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं अपने दूसरे न्यूज की। और यहां पर भी फिर से एक रिपोर्ट की बात करेंगे और हम एस बी आई रिपोर्ट की बात करेंगे। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने क्या बोला है कि कोविड नाइनटीन के वजह से जो इंडिया में फाइनेंशियल ईयर इक्कीस है उसमें पर व्यक्ति आय, पर कैपिटा इनकम में पाँच पॉइंट चार परसेंट की कमी आएगी। कोविड नाइनटीन की वजह से भारत के नागरिकों की प्रति व्यक्ति आय में कितनी कमी आएगी, तो कितने की कमी आएगी, पाँच पॉइंट चार परसेंट। पहले तो गाइस ये पर कैपिटा इनकम कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, तो पर कैपिटा इनकम का फॉर्मूला होता है जी डी पी, हमारे देश की जो G D P divide by total population, total population, या आप बोल सकते हो national income divide by total population. हमारे देश की जी डी पी या हमारे देश की नेशनल इनकम कितनी आई और उसके बाद पॉपुलेशन से डिवाइड कर दिए, तो आपको मालूम चलेगा कि पर व्यक्ति कितना कमाता है इंडिया में। तो उसमें क्योंकि गाइस आप देख रहे हो कि हमारा जी डी पी अब माइनस में चला गया, तो वा, वास्तव में हमारे पर कैपिटा इनकम में कमी तो आनी ही आनी है। और कितनी कमी आएगी, five point four percent. It is also very very important. और बेटा लोग ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कुछ बच्चे मुझे बोलते हैं कि सर ये तो बैंकिंग वाला सी है, नहीं भैया ये Current Affairs है। U P S C, R B I grade B, S S C, railway, banking, किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है भाई। देखो अब यहां पर क्या पॉइंट है, तो कि एक लेटेस्ट रिपोर्ट आई है economic wing of the State Bank of India की तरफ से, जिसने क्या बोला है कि भारत की per capita income five point four percent की में कमी होगी। ठीक, सबसे ज्यादा पर कैपिटा इनकम में कमी दिल्ली, then Chandigarh, उसके बाद गुजरात में देखी जाएगी, जो कि पंद्रह पॉइंट चार परसेंट, तेरह पॉइंट नौ परसेंट और ग्यारह पॉइंट छह परसेंट हो सकती है। तो दिल्ली, चंडीगढ़ एंड गुजरात सबसे ज्यादा पर कैपिटा इनकम में कमी आने वाली है। ठीक, और अगर आगे बात करें अरुणाचल प्रदेश, गोवा और मणिपुर, यहां पर सबसे कम पर कैपिटा इनकम में कमी देखने को मिलेगी। गाइस मैंने आपको स्टेट वाइज यहां पे लिस्ट दे दी है, हालांकि आप इसे नहीं देखेंगे तब भी काम आपका हो जाएगा। तो किन तीन, तीन किस तीन स्टेट या यू टी में पर कैपिटा इनकम में सबसे ज्यादा कमी आएगी, वो दिल्ली, चंडीगढ़ और गुजरात है। और परसेंटेज यहां बताया गया है। और कहां सबसे कम कमी आएगी, तो तो अरुणाचल प्रदेश, गोवा एंड मणिपुर। तो ये भी आपको याद रखना है, तो ये भी हमने बात कर ली आपसे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, आगे बढ़ेंगे और अब बात करेंगे आपसे अपने नेक्स्ट न्यूज की, जो कि अपॉइंटमेंट और रिजाइन पर है। और यहां पर हम बात करेंगे वसीम जाफर की। वसीम जाफर आप शायद जानते होंगे, इंडियन टीम में भी ये खेल चुके हैं, मुंबई के ये मतलब बड़े पुराने खिलाड़ी हैं, और उसके साथ ही साथ इन्होंने रॉयल चैलेंजर बैंगलोर में I P L भी खेला हुआ है टीम से पहले सेशन में। तो Wasim Jaffer appointed head coach head coach of the Uttarakhand cricket team. तो उत्तराखंड क्रिकेट टीम के हेड कोच बने हैं वसीम जाफर। आइए पूरी न्यूज आपको यहाँ पे दिखाते हैं, पूरी न्यूज यहाँ पे है देखिए, ठीक है।
तो वसीम जाफर, इन्हें उत्तराखंड क्रिकेट टीम का हेड कोच अपॉइंट किया गया है। वसीम जाफर रणजी ट्रॉफी में अभी तक के सबसे ज्यादा स्कोर करने वाले क्रिकेटर हैं, ये भी याद रखेगा। मुंबई और विदर्भ के लिए खेल चुके हैं, इतना बहुत है, इतना काफी है। तो किस टीम के लिए के कोच बने हैं? तो उत्तराखंड क्रिकेट टीम के कोच बने हैं, यही बात आपको याद रखनी है, ठीक। उसके बाद गाइस अगर आगे बात करें तो इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट की बात कर लें। गाइस आप लोग वर्ल्ड एथलेटिक्स जानते होंगे, तो वर्ल्ड एथलेटिक्स ने मिस्टर लॉरेट बोकविलेट को अपॉइंट किया है अपना अपॉइंट किया है अपना new head of the global development. तो विश्व एथलेटिक्स ने लॉरेंट बोकविलेट को वैश्विक विकास के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त किया है, अपॉइंट किया है। मतलब कि लॉरेंट बोकविलेट का काम क्या होगा? पूरे वर्ल्ड में एथलेटिक्स को बढ़ावा देना, ऐसे देश जो कि वर्ल्ड एथलेटिक्स का पार्ट नहीं है उनको भी मेंबरशिप देना, मतलब प्रचार प्रसार के लिए इनको अपॉइंट किया गया। विश्व एथलेटिक्स ने लॉरेंट बोकलीवेट को अपने ग्लोबल डेवलपमेंट का हेड चुना है, ठीक है, देख लीजिए। तो वही सेम चीज है, वर्ल्ड एथलेटिक्स, लॉरेंट बोकलीवेट और head of the global development, ये भी याद करना है, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़े गाइस, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। और ये सिमरनजीत बेटा, ये मेल है बेटा, दिख नहीं रहा, देखो ना, ये मेल मेल है ये, ठीक है। आगे तुम लोग कैसे क्वेश्चन पूछते हो। आगे बढ़े और अब बात करेंगे बिजनेस फाइनेंस इकोनॉमी की, और यहां पर हम कर्नाटका बैंक की बात करने वाले। Karnataka bank launches K B L micro Mitra for micro enterprises. Micro enterprises मतलब सूक्ष्म उद्योग। तो कर्नाटका बैंक ने सूक्ष्म उद्योगों के लिए केबीएल माइक्रो मित्र लॉन्च किया है। इसका मतलब क्या होगा वो देख लीजिए। देखिए इसका मतलब गाइस ये है कि under the financial assistance up to rupees ten lakh can be provided to the micro manufacturing and service enterprises either for working capital or for the investment purpose. मतलब हमारे देश में अगर कोई माइक्रो कंपनी है, माइक्रो एंटरप्राइज है, सूक्ष्म उद्योग है, वो कर्नाटका बैंक में जाकर कर्नाटका बैंक में जाकर दस लाख रुपए तक का लोन ले सकता है। दस लाख रुपए तक का ये लोन वो चाहे तो अपने वर्किंग कैपिटल के लिए ले, चाहे तो अपना कोई इन्वेस्टमेंट करना है तो उसके लिए ले, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। इंटरेस्ट रेट काफी कम है इसका, ये सब बताया गया है। तो बेसिकली आपको बस याद क्या रखना है कि केबीएल माइक्रो मित्र किस बैंक ने लॉन्च किया है, तो केबीएल माइक्रो मित्र कर्नाटका बैंक ने लॉन्च किया है। इसमें कितना अमाउंट लोन मिलेगा, इसमें दस लाख रुपए का लोन मिलेगा। तो ये बस आपको याद रखना है बस, ठीक है। कर्नाटका बैंक के किसी ब्रांच से जाकर आप केबीएल माइक्रो मित्र के तहत लोन ले सकते हैं, इतना ही आपको लर्न करना था। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस, और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट न्यूज की, और नेक्स्ट न्यूज भी अच्छी बिल्कुल भी नहीं। मूडीज की बात करें गाइस, तो मूडीज ने भारत की ग्रोथ रेट को for the calendar year, calendar year का मतलब अगर कैलेंडर ईयर दो हज़ार बीस हम बोलते हैं तो इसका मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर तक, तो जनवरी से लेकर दिसंबर तक दो हज़ार बीस की बात करें तो भारत की growth rate minus three point one percent रहने वाली है, ये मूडीज ने बोला। हम कैलेंडर ईयर की बात कर रहे हैं, न कि फाइनेंशियल ईयर। और वहीं एक साल बाद मतलब दो हज़ार इक्कीस में दो हज़ार इक्कीस में वही जनवरी से दिसंबर तक की बात करें तो हमारी growth rate six point nine percent रहने की उम्मीद है। तो ये आप देख लीजिए, आपको याद करना है। तो मूडीज ने अभी अपना एक global macro outlook report publish किया और उसमें यह बताया उसने कि भाई कैलेंडर ईयर दो हज़ार बीस में भारत की growth rate three point one percent रहेगी और एक साल के बाद ये कितनी हो जाएगी, सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट रहेगी। तो ये भी हमने आपको बता दिया, आपको याद तो करना ही पड़ेगा। हाँ हाँ, एग्जाम से पहले याद कर लीजिए सिमरन जी, जी बिल्कुल, उसका कोई ऑप्शन नहीं है। तो ये पॉइंट हमने आपको बता दिया। आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करेंगे बिजनेस फाइनेंस इकोनॉमी में न्यूज नंबर थ्री की, और ये आज की सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है। गाइस आपने देखा कि हमारे हमारे देश में कॉन्टिन्यूअस क्या है, कोऑपरेटिव बैंक के घोटाले सामने आ रहे हैं। और आपको पता कि कोऑपरेटिव बैंकों पर बहुत ज्यादा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना कंट्रोल नहीं कर पाता, क्योंकि cooperative bank cooperative society act के थ्रू काम करते हैं, न कि banking regulation act. R B I का इन पर बहुत कम पावर होता है। तो भारत सरकार ने एक ऑर्डिनेंस को अप्रूवल दे दिया जिससे हमारे देश के कोऑपरेटिव बैंक सीधे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत आ जाएंगे, सीधे आ जाएंगे। ठीक, आइए देखिए, Government of India will bring an ordinance to put all cooperative bank under the Reserve Bank of India. ये अनाउंसमेंट किसने किया? तो ये सूचना दी प्रकाश जावड़ेकर जी ने। तो ये भी याद रखिएगा कि ये अनाउंसमेंट किसने किया। ठीक, तो इसके थ्रू हमारे देश में वन फोर, ये नंबर याद करना जरूरी है, one four eight two urban cooperative bank and fifty eight multi state cooperative bank जो है वो सीधे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सुपरविजन में आ जाएंगे। चौदह सौ बयासी अर्बन शहरी कोऑपरेटिव बैंक, जिला विकास जिला सहकारी बैंक और fifty eight multi state cooperative bank like Jammu and Kashmir bank जो कई स्टेट में अपनी ब्रांच खोलता है, वो सब सीधे सीधे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत आ जाएंगे, जिससे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बैंकों पर अपना कंट्रोल करेगा और कस्टमर के साथ कम से कम फ्रॉड होगा। ठीक है, तो एक पॉइंट ये हमने आपको बता दिया। आगे बढ़े और अब बात करते हैं आपसे नेक्स्ट पॉइंट की। India G D P to contract by five point three percent in the financial year twenty one, bounce back in financial year twenty two, India ratings. तो इंडिया रेटिंग्स की अपनी नई रेटिंग्स आ गई, जिसने क्या बोला है वो देखिए यहां पर। तो India India rating and research company जो कि फिच ग्रुप का एक पार्ट है, उसने भारत की ग्रोथ रेट को बताया है कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार बीस इक्कीस में हमारी economy minus five point three percent रहने वाली है। कितनी? Minus five point three percent रहने वाली है इन the financial year बीस इक्कीस, मतलब जो अभी चल रहा है minus five point three percent. और नेक्स्ट ईयर की बात करें तो मतलब नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो ये पॉजिटिव में हो जाएगा और five to six percent five to six percent हमारा ग्रोथ रेट रहने की उम्मीद है। तो इंडिया रेटिंग रिसर्च की बात करें, फिच ग्रुप का एक पार्ट है जो इंडिया के डोमेस्टिक मार्केट का रेटिंग करता है और इसने बताया है कि भारत की ग्रोथ रेट दो हज़ार बीस इक्कीस में minus five point three percent रहेगी और इक्कीस बाईस में फाइव टू सिक्स परसेंट रहेगी। ये भी हमने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं और ये आज का दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है, देख लीजिए।
वर्ल्ड का पहला gold back U S digital gold currency launch in India. Bharat का पहला gold back U S digital, मतलब विश्व का पहला विश्व का पहला gold back U S digital gold currency India में लॉन्च हुआ है। मतलब क्या देखिए, केवल इंडिया में नहीं, ये मिडिल ईस्ट में भी लॉन्च हुआ है और अफ्रीकन कंट्री में भी लॉन्च हुआ है। इसका मतलब आप इस कम, जो कंपनी का नाम मैं बताऊंगा, आप उस कंपनी से डिजिटल करेंसी खरीदिए, डिजिटल करेंसी खरीदिए लाइक बिटकॉइन की तरह, और जब आपका मन करे इस डिजिटल करेंसी को आप गोल्ड में कन्वर्ट कर सकते हैं, आपको फिजिकल गोल्ड मिलेगा। किसके थ्रू मिलेगा? बैंकों के थ्रू मिलेगा, एन बी एफ सी के थ्रू मिलेगा। आपको मैं पूरा तरीका समझाता हूं, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। तो कौन सी कंपनी यहाँ पे नाम दिया हुआ है, देखो आई बी एम सी है ना, देखो तो I B M C financial professional group, I B M C financial professional group in partnership with the U S Gold Currency Incorporation and BlockFills, इन तीनों ने आपस में पार्टनरशिप की है और विश्व का पहला monetary gold back U S gold digital currency launch किया है इंडिया में, गल्फ कंट्रीज में, मिडिल ईस्ट में एंड अफ्रीका में। ये सुनने में टफ लग रहा है, बस आपको एक काम करना है, नाम याद रखना है, I B M C financial professional group, BlockFills and the U S Gold Currency Incorporation. इससे क्या होगा इस, फॉर एग्जाम्पल मान लो मैं मिर्जापुर में रहता हूं और मुझे इसमें निवेश करना है, ठीक, तो मुझे क्या करना होगा, मुझे ऑनलाइन जाकर ये डिजिटल करेंसी खरीद लेनी है। जैसे मान लो मैंने एक लाख की डिजिटल करेंसी खरीद ली, अब मान लो कि दस दिन के बाद लगता है मुझे कि मुझे गोल्ड चाहिए, तो ये जो कंपनीज है ना, ये पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में, हर जगह पे बैंकों से, एन बी एफ सी से कॉन्टेक्ट करेंगे। मान लो कि इनका एस बी आई से कॉन्टैक्ट है, ठीक, तो मुझे बस अपने शहर में एस बी आई की ब्रांच में जाना होगा, ये डिजिटल करेंसी इनको ट्रांसफर करना होगा एक लाख की, और मुझे एक लाख गोल्ड एस बी आई दे देगा। एस बी आई क्यों देगा? एस बी आई बदले में कमीशन लेगा इनसे, तो ये ऐसे ही चलेगा। तो ये पॉइंट है, तो ये भी हमने आपको बता दिया, देख लीजिए, याद कर लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़े तो देखो लिखा है, the holder of the currency can redeem their digital asset as physical gold coin और in U S dollar anywhere in the world. मतलब आपके ऊपर है, आप चाहे तो गोल्ड इसके बदले में ले लो और आप चाहे तो उसके बदले में यू एस डॉलर भी ले सकते हो, ये भी फैसिलिटी आपको दी जाएगी, ठीक है। तो एक पॉइंट हमारा ये हो गया। आगे बढ़ते हैं और अब बात करेंगे इस इंटरनेशनल अफेयर्स की। इंटरनेशनल अफेयर्स में इंडिया ने बोला है कि वो यूनाइटेड नेशन रिफ्यूजीज जो फिलिस्तीन वाले हैं ना, इनकी हेल्प करने के लिए टेन मिलियन डॉलर प्लेज करेगा, मतलब टेन मिलियन डॉलर हेल्प करेगा, वादा किया इंडिया ने दो साल में, अगले दो साल में। आइए देखिए, तो India pledge U S D ten million to the United Nation Relief and Work Agency for the Philistine refugee in the next in the Near East. मतलब कि सिंपल भाषा में समझे तो अगले दो सालों में, अगले दो सालों में इंडिया जो है वो यूनाइटेड नेशन Relief Work Agency for the Palestine है, इनको टेन मिलियन डॉलर की हेल्प करेगा। और दो हज़ार बीस में दो हज़ार बीस में इंडिया ऑलरेडी इनको फाइव मिलियन डॉलर की हेल्प कर रहा है। The contribution of the U S D ten million would be an additional amount over and above the five million contribution announce for the year two thousand twenty. मतलब दो हज़ार बीस की बात करें तो इंडिया तो इनको फाइव मिलियन की हेल्प कर ही रहा है और अगले दो सालों में एडिशनल टेन मिलियन की हेल्प करेगा। तो ये आपको याद रखना है, अगले दो सालों में ये पॉइंट ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं गाइस और अब इंटरनेशनल अफेयर्स में न्यूज नंबर टू की बात करेंगे। तो foundation stone laid for the first Hindu temple in the Pakistan capital Islamabad. तो आजादी के बाद पहली बार ऐसा हो रहा है कि इस्लामाबाद में एक हिंदू मंदिर बनाया जाएगा, मतलब नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद ये पहली बार ऐसा हो रहा है। आइए पूरी न्यूज आपको यहां पे दिखाते हैं। The foundation stone for the first Hindu temple in Pakistan capital Islamabad was laid. तो आधारशिला रख दी गई है इस्लामाबाद में। The temple is the first to be constructed in the Islamabad since the independent of Pakistan. तो पाकिस्तान की आजादी के बाद पाकिस्तान की कैपिटल में पहली बार कोई मंदिर बनाया जा रहा है, ठीक है। तो एक पॉइंट हमने आपको ये देख लिया। आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। The temple will be devoted to Lord Krishna and the name of the temple will be Shri Krishna Mandir. ये टेम्पल भगवान कृष्ण को समर्पित होगा और इसका नाम होगा श्री कृष्णा मंदिर। The construction of the temple would cost rupees ten crore in Pakistani rupees और इसकी टोटल कॉस्ट दस करोड़ रुपए रखी गई है और ये टेन करोड़ रुपीस गवर्नमेंट की तरफ से आएगा, पब्लिक को नहीं देना है इसमें, ठीक है। तो ये भी पॉइंट हमने आपको बता दिया, ठीक है। चलिए आगे बढ़े गाइस और अब बात करते हैं, हाँ, the foundation stone ceremony was attended by the Lal Chand Malhi. ये कौन है? तो ये पाकिस्तान के parliamentary secretary on human right है, तो ये भी देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये पॉइंट हमने बात कर ली। आगे आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करते हैं आपसे गवर्नमेंट स्कीम में न्यूज नंबर वन की। H R D minister Ramesh Pokhriyal Nishank virtually launch Yukti two point O. Guys आपको शायद याद होगा मैंने आपको युक्ति स्कीम पढ़ाई थी एक बार, जिसका ऑब्जेक्टिव क्या था, कोविड नाइनटीन के कोविड नाइनटीन का जो इंपैक्ट है, तो कोविड नाइनटीन इंपैक्ट को कैसे कम करें थ्रू टेक्नोलॉजी, थ्रू एजुकेशन, या एजुकेशन पर इसका कैसे इंपैक्ट न आने दे, उसके लिए युक्ति शुरू किया गया था। और अभी कल युक्ति टू पॉइंट ओ लॉन्च कर दिया गया है। वही मतलब है, आइए पूरी इंफॉर्मेशन आपको दिखाते हैं। देखिए, तो हमारे देश के H R D minister Shri Ramesh Pokhriyal Nishank ji की बात करें, इन्होंने युक्ति टू पॉइंट ओ लॉन्च कर दिया है। इसका बस एक ही ऑब्जेक्टिव है यार, टेक्नोलॉजी की थ्रू, टेक्नोलॉजी थ्रू कैसे हायर एजुकेशन को हम मतलब हैंडल कर सकते हैं, टैकल कर सकते हैं, ठीक। युक्ति टू पॉइंट ओ, देखो युक्ति का फुल फॉर्म क्या था ये देख लो, याद करना है, Young India combating COVID nineteen with knowledge, technology and innovation. वही है कि यंग इंडिया टेक्नोलॉजी के थ्रू कैसे लड़ेगी, टेक्नोलॉजी के थ्रू कैसे लड़ेगी, नॉलेज के थ्रू कैसे लड़ेगी, इनोवेशन के थ्रू कैसे लड़ेगी कोविड नाइनटीन से, ये इसका मतलब है। तो आपको पूरा पॉइंट पढ़ने की जरूरत नहीं है, थ्योरीज में आता है। तो एच आर डी मिनिस्टर ने लॉन्च किया है, क्या लॉन्च किया है, युक्ति टू पॉइंट ओ।
आपको युक्ति का फुल फॉर्म पता होना चाहिए, बस काम आपका हो जाएगा, उससे ज्यादा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है। ये सब भावनाओं को समझने वाली बात है, पी डी एफ में होगा, अगर आपको और डीप में समझना है समझ लीजिएगा, हालांकि कोई फायदा नहीं है इससे। ठीक है, आगे बढ़े और अब बात करते हैं government scheme news number two की। और हमारे देश में फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में ज्यादा निवेश लाने के लिए हमारी food processing industry minister Harsimrat Kaur Badal ji ने एक्सक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम लॉन्च किया है। एक्सक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम का मतलब गाइस क्या होगा? जैसे मान लो मैं कोई विदेशी नागरिक हूं और मुझे इंडिया के फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में निवेश करना है, तो इंडिया में ऐसे कौन कौन से स्टेट हैं जहां पर बेटर इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंडिया में वो कौन कौन से स्टेट गवर्नमेंट हैं जो कि मुझे प्रॉपर हेल्प करेंगे, मुझे इंसेंटिव देंगे, जमीन लैंड एक्विजिशन मेरी हेल्प करेंगे। तो इन सब बातों की क्वेरी के लिए इंक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम है, जहां पर सीधे सीधे एक इन्वेस्टर सीधे एक इन्वेस्टर स्टेट गवर्नमेंट के चीफ मिनिस्टर या फिर टॉप लेवल ऑफिशियल से करस्पॉन्डेंट कर सकता है। अच्छी चीज है, आइए आपको दिखाते हैं। तो food processing edition of the exclusive investment forum has been launched by the Union Food Processing Industry Minister Harsimrat Kaur Badal ji. तो अभी के लिए इतना पढ़ो कि हरसिमरत कौर बादल ने एक्सक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम लॉन्च किया है। ठीक, इसका काम क्या होगा? तो इसमें बेसिकली आपका कॉम्प्रहेंसिव कन्वर्सेशन हो सकता है among global industry leader and the key decision maker from the highest level of the central and the state government. मतलब इंडस्ट्री लीडर का मतलब जैसे मान लीजिए हम यू एस के बिजनेसमैन हैं फूड प्रोसेसिंग में और हमें इंडिया में निवेश करना है, तो सीधे हम स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट के टॉप ऑफिशियल से सीधे कम्युनिकेट कर सकते हैं, वो जो मैंने आपको एग्जांपल्स दिए। तो एक्सक्लूसिव इन्वेस्टमेंट फोरम इतना याद रखिए और कहानी मन में बैठाए रहिए। अच्छा, तो union government and six state government, मतलब आंध्र प्रदेश, असम, मध्य प्रदेश, पंजाब, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, ये छह स्टेट इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। मतलब ये सिक्स स्टेट चाहते हैं कि मतलब फूड प्रोसेसिंग में उनके स्टेट में निवेश हो, तो आपको ये सिक्स स्टेट के नाम भी याद रखने हैं। ठीक है, तो एक पॉइंट हमने आपको ये बताया, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ेगा इस, और अब बात करते हैं एक बहुत बड़े घटना की हमारे देश में, जो कि अभी हमारे इंडिया की स्पेस, जो हमारा स्पेस इनिशिएटिव है उसको चेंज कर देगा पूरा का पूरा। तो union cabinet approve private sector participation in the space activity. अभी तक हमारे देश में प्राइवेट सेक्टर का कोई पार्टिसिपेशन नहीं था। जिस तरह से आप देखते हैं कि यू एस में स्पेसएक्स है, वो प्राइवेट कंपनी, तो यू एस में प्राइवेट कंपनी का पार्टिसिपेशन है, लेकिन इंडिया में नहीं था। तो इंडिया में अब प्राइवेट सेक्टर के पार्टिसिपेशन को अलाउ कर दिया गया है। ये बहुत बड़ी खबर अपने आप में है। ठीक, देखिए यहाँ पे, तो under the chairmanship of the P M Modi to further advance India capabilities in the space sector, the cabinet approved the participation of the private sector in the various space activity. Simple भाषा में प्राइवेट सेक्टर का को पार्टिसिपेशन करने के लिए अब अलाउ कर दिया गया है in the space management, space sector.
ठीक है, याद कर लीजिएगा, it is also very very important point. ठीक है, अच्छा, The cabinet has approved setting up the Indian National Space Promotion and Authorization Center. तो कैबिनेट ने बोला है कि हम एक इंडियन नेशनल स्पेस प्रमोशन और ऑथराइजेशन सेंटर बनाएंगे, मतलब एक हाई लेवल बॉडी होगी जो कि जो कि जो कि इनकरेज करेगी इनकरेज करेगी रेगुलेट करेगी प्राइवेट कंपनी को, उनको गाइड करेगी किस तरह से स्पेस एक्टिविटी करनी है हमारे देश में। जैसे हमारे देश में बैंकों पर कंट्रोल करने के लिए आर बी आई है, वैसे ही स्पेस एजेंसीज में निवेश करना या स्पेस जो प्राइवेट स्पेस एजेंसीज हैं उनको गाइड करना, ये सब काम कौन करेगा? Indian National Space Promotion and Authorization Centre, I N space. याद कर लीजिएगा, ये सारे पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करें एक्स्ट्रा लाइट की, तो यहां पर हम बात करेंगे रिलायंस जियो टीवी। रिलायंस जियो टीवी और हरियाणा गवर्नमेंट के बीच में एग्रीमेंट हुआ है। अब हरियाणा के जो रूरल एरियाज है जहां पर प्रॉपर स्कूलिंग सबसे ज्यादा इंपैक्ट हुई है, वहां पर Reliance Jio T V smart classroom शुरू करेगा। तो रिलायंस जियो टीवी और हरियाणा गवर्नमेंट के बीच में एग्रीमेंट हुआ है, याद कर लीजिएगा। हरियाणा गवर्नमेंट की जो अपना इनिशिएटिव है Chief Minister Distance Learning Programme, उसके तहत जियो से एक एग्रीमेंट हुआ है। ठीक है, तो Haryana government and Reliance Jio T V याद कर लीजिएगा। इसके बाद गाइस आगे बात करें तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट न्यूज है जो हम बात करेंगे। India calls for fifty percent staff reduction after Pakistan violate Vienna Convention. तो वियना कन्वेंशन क्या था गाइस, उसके बारे में बात कर ले तो आपको पता है कि हर देश के एम्बेसी हर दूसरे देश में होते हैं। इंडिया की एम्बेसी है इस्लामाबाद में और पाकिस्तान की एम्बेसी दिल्ली में है। तो अभी जून की बात है, इंडिया के दो डिप्लोमेट जो कि मतलब एम्बेसी में थे पाकिस्तान वाले में, वहां पर उनको गन पॉइंट पे अगवा कर लिया गया और फिर उनको दो दिन तीन दिन के बाद वापस कर दिया गया इंडिया को। तो इंडिया इससे काफी नाराज है और इंडियन ने क्या किया है, जो पाकिस्तान एम्बेसी इंडिया में उसके दो डिप्लोमेट को पकड़ा है जासूसी करते हुए। तो इंडिया ने बोला है पहली चीज की वियना कन्वेंशन का आपने उल्लंघन किया है, हमारे डिप्लोमेट को आपने गन पॉइंट पर मतलब अरेस्ट किया था, अपहरण किया था, तो वो गलत चीज थी। दूसरा, आपके डिप्लोमेट इंडिया में जासूसी कांड में पकड़े गए, तो अभी हम क्या करेंगे, आप भी आप भी दिल्ली में अपना फिफ्टी परसेंट स्टाफ कम करो और हम भी इस्लामाबाद में अपना फिफ्टी परसेंट स्टाफ कम करेंगे। तो एक पॉइंट ये हमने आपको बता दिया। देखिए, The External Affairs Ministry of India has decided to reduce the staff strength of the Indian High Commission in the Islamabad by fifty percent. और पाकिस्तान से ही बोला है कि आप भी नई दिल्ली में अपना जो पाकिस्तान का हाई कमीशन है उसके उसमें स्टाफ में कमी करिए। तो ये भी पॉइंट हमने आपको बता दिया, एक इंटरनेशनल अफेयर्स का इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये। आगे बढ़े गाइस, आगे बढ़ते हैं और वर्ल्ड कराटे फेडरेशन की बात करें। इन्होंने इन्होंने कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया को डी रिकॉग्नाइज कर दिया है। वर्ल्ड कराटे फेडरेशन ने कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया को डी रिकॉग्नाइज कर दिया है। क्यों कर दिया है? क्योंकि अच्छा, हमारे देश में एक बहुत बड़ी कमी है कि जो स्पोर्ट्स फेडरेशन है उसमें भी पॉलिटिक्स जम के होती है। तो कर, तो कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया में जो एम्प्लॉ जो टॉप लेवल एम्प्लॉय हैं उनके जो सिलेक्शन हुआ है उसमें कुछ करप्शन के केस सामने आए हैं, जिसकी वजह से वर्ल्ड कराटे फेडरेशन ने कराटे एसोसिएशन ऑफ इंडिया पर अभी डी रिकॉग्नाइज कर दिया है, मतलब उनको अपने लिस्ट से अभी हटा दिया है। हालांकि ये प्रोविजनली है, मतलब ये अस्थायी रूप से। देखिए यहाँ पे तो World Karate Federation has provisionally de-recognized Karate Association of India with the immediate effect from the June twenty-one. तो जून इक्कीस से इनको डी रिकॉग्नाइज कर दिया गया है। इसका मतलब क्या होगा कि वर्ल्ड कराटे फेडरेशन के किसी भी इंटरनेशनल इवेंट में अब इंडिया के जो एथलीट हैं वो पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो एक पॉइंट हमने आपको ये बता दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं गाइस और अब बात करेंगे अपने एमसीक्यूज की। मेरे क्वेश्चंस आपके आंसर, एक बार फटाक से रिवीजन कर लेते हैं हम। According to the World Bank report, what is India's position as an economy in terms of the purchasing power parity? तो परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से भारत की वर्ल्ड इकोनॉमी में रैंकिंग कितनी है, ये आपसे पूछा गया है। पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, इसका आंसर आपको देना है। क्या इसका आंसर आप देंगे? जल्दी से आंसर दीजिए। Answer is third, option number B. India economy account for how much percent of global gross G D P in terms of triple B? तो ट्रिपल की के टर्म्स में मतलब इंडिया ग्लोबल जी डी पी का कितना परसेंट रखता है, ये भी मैंने आपको बता दिया था परसेंटेज में, और मैंने आपसे बोला भी था कि परसेंटेज में आप याद कर लो। And the answer is six point seven percent, option number C. six point seven percent, option number C is right answer. हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे next question. According to the World Bank report, who is on top position as an economy in terms of the purchasing power parity? कौन से देश ने टॉप किया है in terms of the purchasing power parity, ये आपसे पूछा गया है। आंसर क्या होगा? Answer is China, option number B. ये भी आपको पढ़ाया गया। Purchasing power parity refers to, ये क्या होता है ये आपसे पूछा गया है। देख लीजिए ऑप्शन के हिसाब से क्या इसका आंसर होगा, आप लोग बता देंगे आराम से। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा option number one. The concept that same the concept that same goods should all for the same price across countries after exchange rate are taken into account. मतलब क्या हो गया, डॉलर यू एस में, रुपीस इंडिया में, है ना। तो ये आप मैंने आपको बताया था। आगे बढ़े और अब बात करते हैं अंकिता पॉल बेटा सी कैसे होगा? हमने कुछ स्पॉट या फॉरवर्ड करेंसी की बात की है क्या कहीं पर? चलिए, अरे तो मैंने क्या बोला था, कोई भी प्रोडक्ट दो मतलब डिफरेंट करेंसीज में कितने का है, फॉर एग्जांपल यू एस में कितने का है और रुपीस में कितने का है, डॉलर रुपीस में, तो यही तो फॉर्मूला मैंने बताया था आपको। चलिए आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। According to latest report by the economic wing of the State Bank of India, COVID nineteen pandemic is likely to bring down India per capita income by this percent in the year two thousand twenty twenty one. Covid nineteen की वजह से भारत की जो पर पर कैपिटा इनकम है वो उसमें कितने परसेंट की कमी आएगी, ये आपसे पूछा गया है। अर्पण बनर्जी बोल रहे हैं चार पॉइंट पाँच परसेंट, क्या ये सही आंसर है? ये पाँच पॉइंट चार परसेंट है, तो इसका मतलब सीधा सा है कि अर्पण जो है वो लेट में ज्वाइन किए क्लास हमारी आज, ठीक है ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। अकॉर्डिंग टू the latest, आपसे पूछा गया कि which state oblique U T will be the worst affected, तो मैंने आपको तीन नाम दिए थे, कौन कौन से? दिल्ली, चंडीगढ़ और तीसरा क्या था? गुजरात, है ना। तो आंसर क्या होगा? Answer is Delhi, option number A. मैंने परसेंटेज में भी आपको बताया हुआ है, परसेंटेज में भी मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। आगे बताया गया कि मतलब कि which state will be the least affected, ये भी मैंने आपको बताया था। अरुणाचल प्रदेश हो गया, गोवा हो गया, ये सब लीस्ट अफेक्टेड स्टेट है। तो answer is Arunachal Pradesh, option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। Who has been appointed as the head coach of the Uttarakhand cricket team for the upcoming domestic season? Uttarakhand cricket team के हेड कोच कौन बनेंगे आपसे पूछा गया है, ये भी आपको पता है नाम इनका, इनका नाम है Wasim Jaffer, option number D is right answer. Wasim Jaffer, option number D is right answer. Next point, who is the present captain of the Uttarakhand cricket team? Present captain कौन है ये आपसे पूछा गया। प्रेजेंट कैप्टन कौन है? तो ये है Tanmay Srivastava, option number D. Tanmay Srivastava, option number D is right answer. पहले ये यू पी के लिए खेलते थे, अब ये यूके उत्तराखंड के लिए खेल रहे हैं तन्मय श्रीवास्तव। और अगर मैं, चलो मैं नहीं बोलूंगा, छोड़ो जाने दो। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। Cricket Association of Uttarakhand is the governing body of the cricket activities in the Indian state of Uttarakhand and Uttarakhand cricket team. Where is the headquarter of the C A U? तो क्रिकेट एसोसिएशन ऑफ उत्तराखंड का हेडक्वार्टर कहां पे है ये आपसे पूछा गया। हेडक्वार्टर कहां पे है ये आपसे पूछा गया है, और इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा Dehradun, option number B is right answer. Next point, who has appointed as the new head of the global development by World Athletics? तो वर्ल्ड एथलेटिक्स द्वारा वैश्विक विकास के नए प्रमुख के रूप में अपॉइंट किसे किया गया? We have five option and right answer is Laureate Bouquillet, option number B is right answer, और ये मेल है। हाँ, आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। Where is the headquarter of the World Athletics located? किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है और इसका आंसर आपको सही देना है। क्या इसका आंसर होगा? देख लीजिए बारहवां क्वेश्चन हमारा, and the answer is Monaco. Monaco, option number A. Monaco, option number A is right answer. Next question, World Athletics Day is observe annually on which day? विश्व एथलेटिक्स डे जो है वो हम प्रतिवर्ष किस दिन मनाते हैं? पांच ऑप्शन के साथ आंसर आपको देना है, क्या इसका आंसर होगा?
And the answer is seventh में ऑप्शन नंबर बी। सेवेंथ में option number B is right answer. Next point, Karnataka bank ने सूक्ष्म उद्यमों के लिए के बी एल माइक्रो मित्र सुविधा शुरू की है। इस सुविधा के तहत सूक्ष्म विनिर्माण और सेवा उद्यमों को कितना अमाउंट लोन दिया जाएगा? मैंने अभी आपको यह बता दिया था, आंसर आपको सही देना है। What is the right answer? Answer इसका क्या होगा? इसका आंसर होगा option number C, ten lakh. Ten lakh rupees is right answer. Option number C is right answer. Karnataka Bank has launched a health insurance policy to cover COVID nineteen in partnership with which insurance company? Answer दीजिए, पढ़ाया है मैंने आपको, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये है, रिवीजन के लिए आपके है बेसिकली। आंसर क्या होगा? और इसका आंसर होगा Universal Sompo General Insurance, option number C. आपको मैंने कुछ दिन पहले ही पढ़ाया था। Where is the headquarter of the Karnataka Bank located? तो कर्नाटका बैंक का हेडक्वार्टर कहां पे है? पांच ऑप्शन आपके सामने है, आंसर आपको सही देना है। तो कर्नाटका बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु में। Option number B is right answer. As per the Moody, India G D P is expected to shrink by this percent in the calendar year दो हज़ार बीस। तो कैलेंडर ईयर दो हज़ार बीस में भारत की जी डी पी कितना परसेंट गिरेगी अकॉर्डिंग टू मूडीज, आपसे पूछा गया है। याद आपको होगा, मैंने पढ़ाया है अभी तुरंत आपको। And the answer is three point one percent, minus three point one percent. Option number C is right answer. And Moody expected the economy to register how much percent growth in two thousand twenty-one? तो मूडीज को उम्मीद है कि अर्थव्यवस्था में कैलेंडर ईयर इक्कीस में इतने परसेंट की वृद्धि होगी। पाकिस्तानी चैनल कभी देखते हैं आप, न्यूज चैनल, वो लोग मोदी को मूडी ही बोलते हैं, Moody. Answer is six point nine percent, option number C. six point nine percent, option number C is right answer. Next point, which of the following agency has downgraded the government of India foreign currency and local currency long term issuer rating to triple B double A three from B double A two? ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूं और मैं रिवीजन भी पहले करा चुका हूं ये आपको। आंसर क्या होगा इसका? And the answer is Moody's, option number B. तो मूडीज ने भारत की लॉन्ग टर्म रेटिंग को triple B double A three कर दिया है बी डबल ए टू से, तो याद कर लीजिएगा ये भी। आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर ले। चलिए, where is the headquarter of the Moody's? Moody's का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो मूडीज के हेडक्वार्टर की बात करें तो मूडीज का हेडक्वार्टर है New York U S A, option number A. Who is the present C E O of the Moody's? कौन है भाई? तो इनका नाम है Raymond W McDaniel Junior, option number A. McDaniel Junior, option number A is right answer. The government of India will bring an ordinance to put all cooperative bank under the supervision of which organization? तो आपको ये पता है, सिंपल क्वेश्चन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यार, option number C is right answer. The center is to pass an ordinance which will allow the state government to flexibility to increase the work hour of employee across establishment to how many hours per day from eight hour. तो ये ये न्यूज काफी बुरी न्यूज है हमारे लिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ऑर्डिनेंस पेश किया था जिससे स्टेट गवर्नमेंट को ये पावर मिल गया कि वो अपने एम्प्लॉय का टाइम इंक्रीज कर सकते हैं। तो पहले आठ घंटे मिनिमम टाइम था, अब इसे कितना कर दिया है? तो इसे बारह कर दिया है कोविड नाइनटीन की वजह से। Option number D is right answer.
Which ordinance has the central government brought for the barrier free trade in the agriculture produce? आपको मैंने कुछ दिन पहले पढ़ाया था ये चीज कि अभी क्या है कि किसान अपनी फसलें कहीं पर भी बेच सकता है। ये कौन सा ऑर्डिनेंस था? तो ये ऑर्डिनेंस था the farming produce trade and commerce promotion and facilitation ordinance two thousand twenty. Option number B is right answer. Next point, as per India ratings, India G D P is expected to shrink by this percent in the financial year twenty-one. मतलब वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में इंडिया रेटिंग के हिसाब से भारत की ग्रोथ रेट कितनी रहेगी, कितनी कम हो जाएगी, ये आपसे पूछा गया माइनस में। अच्छा, कुछ चिंगारी आई है। And the answer is five point three percent, option number B. five point three percent, option number B is right answer. Next point, rating agency India rating is a wholly owned subsidiary of. मैंने आपको बोला था, मैंने आपको बताया था क्या इसका आंसर होगा। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा Fitch, option number B. Fitch, option number B is right answer. Next point, where is the headquarter of the India Ratings Research Private Limited located? India Rating Research का हेडक्वार्टर कहां पे है, ये आपसे पूछा गया है। And the answer is Mumbai, option number C. Who launched the world first gold back U S digital gold currency launch in India? India, Middle East, Gulf countries, Africa सब में लॉन्च हुआ है। दुबई से लॉन्च किया गया था, दुबई से लॉन्च किया गया था। और इसका आंसर है I B M C Financial Professional Group. I B M C Financial Professional Group, option number B is right answer. Where is the headquarter of the U S Gold Currency Incorporation located? U S Gold Currency Incorporation का हेडक्वार्टर कहां पे है? पांच ऑप्शन आपके साथ हैं। Answer is Wyoming, U S A, option number C. Where is the headquarter of the I B M C Financial Professionals Group located? इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? तो इसका हेडक्वार्टर यू ए ई में है, option number B is right answer. Next point, BlockFills is the first electronic off exchange digital liquid provider, it is headquartered in. तो ब्लॉकफिल का हेडक्वार्टर कहां पे, ये आपसे पूछा गया और इसका आंसर है Chicago, U S A, option number B. How much has India pledged to the United Nations Relief and Work Agency for Palestine refugee in the Near East over the next two years? And the answer is ten million dollar, option number B. Where is the headquarter of the United Nations Relief and Work Agency located? ये important question बन सकता है, याद करना जरूरी है इसे आपको। And the answer is Amman, Jordan, option number C. Who is the present Prime Minister of the Palestine? Palestine के प्रेजेंट प्राइम मिनिस्टर कौन है, ये आपसे पूछा गया है और इसका आंसर क्या होगा? Mohammad Shtayyeh, option number A is right answer. What is the currency of Palestine? Palestine currency क्या है? तो वो क्या है? वो है pound, option number A. Which country has laid the foundation stone of the first Hindu temple of the of in its capital city? Answer is Pakistan, city is Islamabad, option number A is right answer. Foundation stone of the first Hindu temple in Pakistan capital city Islamabad was laid. The temple will be devoted to which lord? Which lord? तो ये भी आपको पढ़ाया गया है।
Answer Lord Krishna, option number B. Which of the following country has witnessed the highest inflation in the world during the fiscal year two thousand twenty? And the answer is Pakistan, option number C, near about ten point two four percent inflation. Name the initiative launched by H R D Minister Ramesh Pokhriyal Nishank to help systematically assimilate technology and information related to incubated, incubated startup in the country higher education institute. And the answer is Yukti two point two, option number E is right answer. Union, uh, Union Human Resource Development Minister Ramesh Pokhriyal Nishank, a new mobile application named the National Test Abhyas. The application has been developed by. तो नेशनल टेस्ट अभ्यास नाम का एक एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। इस एप्लीकेशन को किसने बनाया है ये आपसे पूछा गया है। आंसर क्या होगा? Answer is N T A. N T A का मतलब क्या है? एनटीए का मतलब क्या है जरा मुझे कमेंट करिए। Next point, which of the following ministry has launched an information booklet safe online learning in the times of COVID nineteen? And the answer is Ministry of Human Resource and Development. Next point, the Exclusive Investment Forum is a sectoral series to conduct comprehensive conversation among global industry leaders, है ना? Who has launched it, ये आपसे पूछा गया, किसने लॉन्च किया? किसने लॉन्च किया है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, बिल्कुल सही Ankita. And the right answer is Harsimrat Kaur Badal, option number B. The Union government has constituted how many members empowered group of secretaries headed by cabinet secretary for attracting investment in India? मैंने आपको ये बताया था राजीव गौबा इसको लीड करेंगे और ये सेवन मेंबर कमेटी थी। Option number C is right answer. Union cabinet has approved private sector partnership in space activity. The cabinet has approved setting up which of the agency? तो मैंने आपको यह भी पढ़ाया था, हालांकि नाम याद करना भूल गए होंगे आप लोग, लेकिन फिर से देख लीजिए एक बार। इसका आंसर है Indian National Space Promotion and Authorisation Centre, I N space, ठीक है, याद कर लीजिएगा। Next point, cabinet has approved the extension of Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana up to this year. अच्छा हाँ, कुशीनगर, कुशीनगर एयरपोर्ट को कुशीनगर एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दे दिया गया है। कुशीनगर एयरपोर्ट को भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का दर्जा दिया गया है, ठीक है। इसका answer thirty first March two thousand twenty three हो जाएगा। Option number C is right answer. The Union Cabinet has approved the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana to improve fisheries sector in the country. How much amount has been allocated to the scheme? It is very important question and as well as your revision. इसका आंसर क्या होगा? इसका answer twenty thousand fifty crore rupees है, option number B for the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट पॉइंट की बात करें। With which state government Reliance Jio T V signed an agreement to benefit five point two million school of children?
Answer क्या होगा? Answer is Haryana, option number B. Haryana option number B is right answer. Next point, Reliance Jio T V and Haryana government sign agreement to benefit five point two million school children. This benefit will be provided under which scheme? तो किस स्कीम के तहत ये आपसे पूछा गया है और इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा chief minister distance learning programme, option number B is right answer. The External Affairs Ministry of India has decided to reduce the staff strength of the Indian High Commission in which city by fifty percent? तो वो पाकिस्तान, पाकिस्तान में Islamabad, option number B is right answer. Who is the present Indian High Commissioner to Pakistan? Indian High Commissioner to Pakistan कौन है ये आपसे पूछा गया है और इसका आंसर अजय बिशारिया है, ऑप्शन नंबर डी। इनका भी अपॉइंटमेंट नया ही है, ठीक। Who is the present High Commissioner from Pakistan to India? Pakistan to India, and the answer is Moin ul Haq, option number B is right answer. Next point, who has provisionally de-recognized the Karate Association of India with immediate effect from June twenty-one? And the answer is the World Karate Federation, option number B is right answer. World Karate Federation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? World Karate Federation का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? Answer is Madrid, Spain, option number B. चलिए, thank you so much guys for the coming. आप लोग आए और दिन के दो बजे हम लोग बात करेंगे एफ ए क्यूज की। आप सबके क्वेश्चन ईमेल I D पर मेरे पास आ चुके हैं, वही क्वेश्चन के बारे में मैं आंसर आपको करने वाला हूँ। दिन के दो बजे आपका मोस्ट welcome है, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे दिन के दो बजे और कल फिर मिलेंगे सेवन ए एम पे for the current affairs. Thank you so much, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much.